Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logic pathshala. So friends, morning हो गई है तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज के Current Affairs के क्वेश्चंस। इस वीडियो में हम कवर करेंगे फोर्टीन्थ एंड फिफ्टींथ जनवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन। डेली फ्रेंड्स हम सेवन ए एम पे आपको Current Affairs की वीडियो प्रोवाइड करते हैं जिसमें हम सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, कंप्लीट देखें। Current Affairs के साथ साथ आपको हम यहाँ पे एक ऑल्सो देखिए कवर कराते हैं Static GK के क्वेश्चंस भी, ताकि साथ में हम उन क्वेश्चंस को भी प्रिपेयर कर सकें जो कि हमारे एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो आइए फ्रेंड्स आज के सेशन को शुरू करते हैं और Pdf आप लोग को अवेलेबल मिल जाएगा Telegram group से logicpathshala16, जिसका लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो फ्रेंड्स सबसे पहले हम एक मोटिवेशन कोट से स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आज का हमारा मोटिवेशन कोट है, the only one who can tell you you can't win is you and you don't have to listen. देखिए ये हम ही होते हैं जो हम खुद को ही कहते हैं कि अच्छा मैं ये काम नहीं कर सकता या कर सकती, या मैं इसमें नहीं जीत सकता या जीत सकती। उसको सुनना ही छोड़ दीजिए, जबकि इसकी जगह पर आप ये सोचिए अपने बारे में, अपने आप को रोज़ ये कहिए कि आप इस काम में सक्सेस हासिल करके दिखाएंगे और आप इसमें सक्सेस ज़रूर हासिल करेंगे। इस तरह से अपने आप को अगर आप रोज़ मोटिवेट करेंगे, आप एक ना एक दिन ज़रूर अपनी मंजिल पे पहुंचेंगे और आपकी लाइफ में हमेशा अच्छा होगा। इसलिए फ्रेंड्स पॉजिटिव सोचें एंड उस पर वर्क करें। चलिए आज के इंपॉर्टेंट डे की बात करते हैं। तो very important day fifteenth of January, पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है इंडियन आर्मी डे। भाई जो भारतीय सेना दिवस है ये पंद्रह जनवरी को मनाते हैं। इस दिन क्यों मनाया जाता है इसके बारे में थोड़ा सा बात करें तो ये दिन उस दिन को कमेमोरेट करता है जब लेफ्टिनेंट जनरल के एम करियप्पा ने फ्रांसिस, जो फ्रांसिस बुचर थे उनसे कमांड ली थी, यानी फर्स्ट कमांडर इन चीफ जो थे उनका पदभार संभाला था। और ये कब हुआ था? फिफ्टींथ ऑफ जनवरी 1949 को। तो इस दिन लेफ्टिनेंट जनरल के एम जो करियप्पा है उन्होंने भारतीय सेना के पहले कमांडिंग इन चीफ के रूप में जो, अ, अ, ये पोस्ट थी या ये जो पदभार था वो किससे लिया था? फ्रांसिस बुचर से। तो इसलिए इस दिन को कमेमोरेट करने के लिए, इस दिन को याद करने के लिए हर एक साल पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है Indian army day. Francis Bucher की बात करते हैं तो ये इंडिया के last British commanding in chief थे, कमांडर इन चीफ। और इंडिया के पहले कमांडर इन चीफ कौन बने थे? तो वो थे French lieutenant general K M Cariappa. तो ये भी क्वेश्चन हमारे एग्जाम में बन सकता है, एक Static GK का अच्छा क्वेश्चन है, तो इस तरह से भी इसको याद रखें।
इस बार देखिए सेवेंटी सिक्स आर्मी डे मनाया जा रहा है और ये जो सेलिब्रेशन होगा ये ऑर्गेनाइज किया जाएगा कहाँ पे, याद रखिएगा लखनऊ में। तो कौन सा, कौन सा सेलिब्रेशन है, सेवेंटी सिक्स्थ। पहली बार देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ किया गया है to identify the best marching drill and identify the best contingent in the parade. तो जो परेड होगी ना, जो मार्च होगी, उसमें बेस्ट को चुनने के लिए इस बार पहली बार एआई को यूज़ किया जाएगा। तो ये भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट बन सकता है कि पहली बार आ, किसे यूज़ किया जा रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ किया जा रहा है। अब फ्रेंड्स चलिए एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं। अभी तक हमने जनवरी के जो भी इंपॉर्टेंट डेज़ को कवर किया है। तो देखिए फर्स्ट ऑफ जनवरी की बात करते हैं तो इस दिन कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डे है, global family day, world day of peace, copyright law day. Fourth of January को है world braille day. Six of January मनाया गया world day of war orphans, जिसकी थीम रही ऑर्फन्स लीव मैटर। उसके बाद नाइन्थ ऑफ जनवरी को मनाया गया प्रवासी भारतीय दिवस। दस जनवरी को मनाया वर्ल्ड हिंदी डे और इसकी थीम रही Hindi bridging traditional knowledge and artificial intelligence. उसके बाद देखिए ग्यारह जनवरी को मनाया गया लाल बहादुर शास्त्री जी की इस दिन डेथ एनिवर्सरी जो है कमेमोरेट की गई। बारह जनवरी को आया कौन सा important day, national youth day. अब शुरू करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन है देखिए, Indian navy will host which edition of the multinational exercise जो कि है मिलान 24 इन विशाखापट्टनम। ये एक्सरसाइज होगी 19 से लेके 27 फरवरी और इसे इस बार देखिए होस्ट करने जा रहा है इंडियन नेवी। तो ये क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट है कि इस एक्सरसाइज को होस्ट कौन सा देश करेगा, इंडिया ही इसे होस्ट करेगा। अब बात करते हैं कौन सा एडिशन है ये, तो इस बार जो है इसका कौन सा संस्करण होगा, आंसर इज ट्वेल्थ। तो एडिशन होगा ट्वेल्थ, एक्सरसाइज है मिलान, कहाँ पे होगी, विशाखापट्टनम में। मिलान जो है एक बाइनियल मल्टीनेशनल नेवल एक्सरसाइज है। ये शुरू कब हुई थी, तो 1995 में शुरू हुई थी और इसमें देखिए चार फॉरेन कंट्रीज ने जब भाग लिया था, इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका और थाईलैंड। तो इन चार कंट्रीज़ के पार्टिसिपेशन के साथ ही इस एक्सरसाइज की शुरुआत हुई थी। अब चलिए यहीं पे हम इसको नहीं कवर करेंगे, हम और भी एक्सरसाइजेस को रिवाइज करेंगे। वैसे इस पे आपको एक अलग से वीडियो हमने प्रोवाइड कर दी है जिसमें हमने 2023 के सभी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज को डिस्कस किया। जल्दी से जाएं चैनल पर विजिट करें, अभी रिसेंट ही वो वीडियो अपलोड हुई है तो आपको मिल जाएगी।
उसके बाद देखिए अगर कुछ और एक्सरसाइजेस की बात करती हैं तो डेजर्ट साइक्लोन एक्सरसाइज हुई थी, पहला ही इसका एडिशन हुआ था किस किस के बीच, इंडिया और यूएई, और कहाँ पे हुई, तो ये एक्सरसाइज राजस्थान में हुई। इसके बाद बात करती हैं देखिए बिनबेक्स। बिनबेक्स एक मिलिट्री एक्सरसाइज है जिसका हुआ फोर्थ एडिशन और ये हुई इंडिया और वियतनाम के बीच, कहाँ पे, हनोई वियतनाम में। नेक्स्ट आती है वज्र प्रहार। वज्र प्रहार एक्सरसाइज का फोर्टीन्थ एडिशन हुआ और ये हुआ इंडिया और यूएसए के बीच। ये एक्सरसाइज कहाँ पे हुई, उमरोई मेघालय में। इसके बाद आती है मित्र शक्ति। मित्र शक्ति जो एक्सरसाइज हुई इसका हुआ है नाइन्थ एडिशन। ये एक्सरसाइज हुई इंडिया और श्रीलंका के बीच, कहाँ पे, तो पुणे में जो है ये एक्सरसाइज हुई थी। तो इस तरह से कि एक्सरसाइज देखिए कौन-कौन सी कंट्रीज़ के बीच में हुई है, कहाँ पे हुई है, ये पॉइंट आपके ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which country will publish a bill that will legalise same sex marriage in a bid to eliminate discrimination based on sexual orientation. तो अभी कौन सा देश यौन रुझान के आधार पर भेदभाव को खत्म करने के लिए समलैंगिक विवाह, जो सेम सेक्स मैरिज है, उसको वैध बनाने वाला विधेयक प्रकाशित करेगा? अब ये बिल देखिए पब्लिश करेगा और कौन सी कंट्रीज को करेगा? Answer is Greece. So Greece जो है पब्लिश करेगा। ग्रीस के जो प्राइम मिनिस्टर हैं कियारिकोस, अ, मित्सोटाकिस, उन्होंने कहा है कि ग्रीस जो है बहुत ही जल्द एक बिल को देखिए पब्लिश करेगा जो कि लीगलाइज करेगा सेम सेक्स मैरिज को, और उससे क्या होगा, जो, अ, डिस्क्रिमिनेशन होता है देखिए, अ, वो ख़त्म हो सकेगा। तो इसी को ही, अ, ख़त्म करने के पर्पज़ से ग्रीस जो है इस बिल को जल्द ही पब्लिश करेगा। ग्रीस की बात करें तो आप लोकेट देख सकते हैं कौन यहाँ पे लोकेटेड है ये, और ग्रीस की कैपिटल है एथेंस, करेंसी है यूरो, प्राइम मिनिस्टर हैं Kyriakos Mitsotakis. Next question, which defence force will observe 2024 as the year of technology absorption? कौन सा रक्षा बल 2024 को प्रौद्योगिकी अवशोषण वर्ष के रूप में मनाएगा? सो अगर बात करें कौन सा डिफेंस फोर्स की बात हो रही है यहाँ पे, तो आंसर होगा इंडियन आर्मी। अच्छा, इंडियन आर्मी की स्थापना फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1895 को हुई थी। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। मोटो है सर्व सेवा परम धर्म। कमांडिंग, कमांडर इन चीफ की बात करें तो करंट में है हमारे प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू। सीडीएस कौन है? चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, तो करंट में है lieutenant general Anil Chauhan. Army staff के चीफ कौन है?
जनरल मनोज पांडे और वाइस चीफ का नाम है lieutenant general M V Suchindra Kumar. तो ये भी बेसिक इन्फॉर्मेशन है। देखिए हम कोशिश करते हैं आपको अगर क्वेश्चन से रिलेटेड कोई एक्स्ट्रा फैक्ट है, कोई Static GK से जुड़ा कोई भी फैक्ट है, उसको भी डिस्कस करें ताकि हम अच्छे से पूरे क्वेश्चन को कवर करें। तो उसके लिए बस फ्रेंड्स आपको भी थोड़ी मेहनत करनी होगी, आपको वीडियो पूरी देखनी होगी और अच्छे से ध्यान लगा के। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन है DRDO successfully conducted the flight test of a new generation Akash missile. अभी डीआरडीओ ने देखिए जो न्यू जनरेशन की आकाश मिसाइल है इसका अभी फ्लाइट टेस्ट किया है। अब इन दो स्टेटमेंट इसके बारे में दी गई है, इनमें से कौन सा सही होगा। पहला स्टेटमेंट देखिए, जो नई जनरेशन की आकाश मिसाइल है ये intercept high speed agile aerial जो थ्रेट्स होते हैं एक तरीके से उनके उनको ये मार सकती है। It has been successfully tested from the integrated test range Chandipur of the coast of Orissa. कहाँ पे परीक्षण हुआ इसका? उड़ीसा कोस्ट के चांदीपुर पे जो है इसका परीक्षण किया गया। अब बात करें कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो देखिए ये जो दोनों ही स्टेटमेंट है ये बिल्कुल सही है। Answer is option number C. Question ऐसे फॉर्म हो सकता है कि आकाश मिसाइल जो है इसको सक्सेसफुली किसने इसका अभी टेस्ट किया है? डीआरडीओ ने। कहाँ किया है? Chandipur of the coast of Orissa. तो इस तरह से यहाँ से क्वेश्चन आपको पूछ सकते हैं। डीआरडीओ की फुल फॉर्म है defence research and development organisation. DRDO की स्थापना हुई 1958 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और प्रेसिडेंट हैं Samir V Kamat. Next question है which state government launched Yuva Nidhi scheme. तो जो युवा निधि योजना है फ्रेंड्स ये किस राज्य सरकार ने शुरू की? तो इस स्कीम को शुरू किया है कर्नाटक गवर्नमेंट ने। सो इस स्कीम को शुरू करने का मेन उद्देश्य क्या है कि स्टेट में जितने भी देखिए ग्रेजुएट ग्रेजुएट हो गए या फिर जिनके पास डिप्लोमा है उनको अनएम्प्लॉयमेंट में उनको मदद का मतलब बेरोज़गारी सहायता उनको प्रदान करना कि उनको एम्प्लॉयमेंट मिल सके, वो बेरोज़गार ना रहें, तो उन उन सभी में उनकी मदद करना ही इसका मेन उद्देश्य है। इस स्कीम के तहत देखो क्या होगा कि गवर्नमेंट जो है ये तीन हज़ार रुपये पर मंथ यानी हर एक महीने तीन हज़ार रुपये देगी डिग्री होल्डर्स को और पंद्रह सौ रुपये fifteen hundred rupees per month देगी डिप्लोमा होल्डर्स, है ना, who have been unable to secure employment in the last six month. जो पिछले छः महीने से अगर कोई भी देखिए किसी को रोज़गार नहीं मिला है तो उसको दिए जाएंगे। And are not pursuing higher study, और वो हायर स्टडी आगे परस्यू नहीं कर रहे, तो उन्हें जो है ये अमाउंट हर महीने दिया जाएगा कर्नाटक गवर्नमेंट के द्वारा ताकि उनकी मदद की जा सके।
कर्नाटक की बात करते हैं, कैपिटल है बेंगलुरु, चीफ मिनिस्टर हैं सिद्धारमैया, गवर्नर हैं थावर चंद गहलोत। यहाँ के इंपॉर्टेंट टेम्पल्स हैं विरूपाक्ष और गोमतेश्वरा। फोक डांस है यहाँ का यक्षगान। नेशनल पार्क की बात करें तो देखिए कौन कौन से हैं, Bandipur, Bannerghatta, Kudremukh national park, Nagarhole and Anshi national park. Friends मैं आपको ना यहाँ से देखिए कर्नाटक से कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ को भी रिवाइज़ करा देती हूँ ताकि हमारा थोड़ा सा और अच्छे से रिवीजन भी हो जाए। तो फ्रेंड्स कर्नाटक सरकार ने देखिए अभी डॉक्टर पुनीत राजकुमार हृदय ज्योति योजना को लॉन्च किया था। इसके अलावा फ्रेंड्स कर्नाटक सरकार ने ही गृह ज्योति स्कीम शुरू की थी। कर्नाटक के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने गृह लक्ष्मी स्कीम, ये दोनों याद रखिएगा, दोनों ही शुरू की है कर्नाटक सरकार ने। अभी recent prime minister Modi ji ने इनॉग्रेट किया था शिवामोगा एयरपोर्ट, कहाँ पे? कर्नाटक स्टेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है international camel festival organised in which state. तो जो अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव है ये किस राज्य में आयोजित किया गया है? तो ये अभी रिसेंट ही आयोजित हुआ है, कहाँ कहाँ पे? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है राजस्थान। तो हम इसको कर लेंगे यहाँ पे राजस्थान। तो राजस्थान में मनाया गया है इंटरनेशनल कैमल फेस्टिवल। तीन दिन का जो ये इंटरनेशनल कैमल फेस्टिवल था, देखिए ये एक तरीके से वहाँ की जो रिच, वहाँ की जो कल्चर है, वहाँ का जो, वहाँ की जो सभ्यता है उसको ये शोकेस भी करता है। इनॉग्रल डे यानी जब इसका उद्घाटन दिन होता है उस दिन जो स्ट्रीट्स होती हैं वो सजे हुए बहुत सारे कैमल्स आते हैं, उनसे पूरी लाइफ ऐसी होती है कि जीवित हो जाती है। सब अपने अपने कैमल्स को बहुत डेकोरेट करके लेके आते हैं और इस तरह से पूरा फेस्टिवल मनाया जाता है। कौन सा? International camel festival. यहाँ पे बात करें राजस्थान की तो देखिए राजस्थान की फॉर्मेशन हुई थर्टीथ मार्च 1949। कैपिटल है जयपुर। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं भजन लाल शर्मा और गवर्नर हैं कालराज मिश्रा। लोकसभा की सीटें हैं 25, राज्यसभा की हैं 10। हेरिटेज साइट्स में है यहाँ पे Keoladeo national park, hill forts और पिंक सिटी जयपुर। राजस्थान के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स में है Mukundra hills, desert park, Keoladeo Ghana national park, Ranthambore और Sariska national park. Important dams की बात करें तो देखिए कौन कौन से हैं। बीसलपुर डैम, ये बनास रिवर पे बना है। माही बजाज सागर डैम जो कि माही रिवर पे है। राणा प्रताप सागर डैम है चंबल रिवर पे और जवाई डैम है कौन से रिवर पे? जवाई रिवर पे। तो ये हमारी Static GK वाली बात हो गई। अब राजस्थान से बात करेंगे कुछ Current Affairs की और इम्पोर्टेंट न्यूज़। तो राजस्थान गवर्नमेंट ने अभी देखिए रिसेंट ही I start talent कनेक्ट पोर्टल जो है इसे लॉन्च किया था। इसके अलावा फ्रेंड्स राजस्थान से, राजस्थान की बात करें तो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने यूरिया गोल्ड, ये यूरिया की एक नई देखिए एक किस्म है, इसे राजस्थान में ही लॉन्च किया था। राजस्थान जो है कंट्री का पहला स्टेट बना जिसने ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी को इम्प्लीमेंट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a representative of the United State on the executive board of the W H O? W H O के कार्यकारी बोर्ड में संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो रिप्रेजेंटेटिव जो बने हैं उनका नाम है विवेक मूर्ति। इसके अलावा कुछ फॉरेन से अपॉइंटमेंट्स की बात करें तो देखिए अभी बिम्स्टेक के सेक्रेटरी जनरल बने हैं इंद्रमणि पांडे। इसके अलावा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव कौन बने, कौन अपॉइंट हुए हैं? सेंथिल पांडियन। नेक्स्ट याद रखिएगा, एशियन डेवलपमेंट बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बने हैं विकासशील, और इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की बात करें, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के एडवाइज़र जो बने हैं उनका नाम है स्मिता सारंगी। दोनों याद रखेंगे। अगर पूछें एडीबी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर तो आंसर होगा विकासशील, और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के भी एडवाइज़र कौन बनी है? स्मिता सारंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who among the following have been appointed as the member of UPSC? UPSC यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में अभी किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स सही आंसर है शील वर्धन सिंह। शील वर्धन सिंह जो है इन्हें अभी यूपीएससी के एज अ मेंबर के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। प्रेसिडेंट ने अपॉइंट किया है शील वर्धन सिंह को as a member Union Public Service Commission का। अंडर कौन से आर्टिकल के तहत? तो इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका आर्टिकल नंबर 316 के इलेवेंथ में है, जिसके अकॉर्डिंग ये किया गया। शीलवर्धन सिंह जो है 1986 बैच के हैं आईपीएस ऑफिसर। यूपीएससी की बात थोड़ी सी कर लेते हैं तो देखिए स्थापना हुई थी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 1926 को। हेडक्वार्टर्स का न्यू दिल्ली में है, चेयरमैन है इसके मनोज सोनी, और इसके अलावा यूपीएससी जो है एक सेंट्रल रिक्रूटमेंट एजेंसी है देखिए इंडिया में, जो कि जितनी भी ग्रुप ए की पोस्ट होती हैं उनके लिए जो है ये परीक्षा होती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, President Draupadi Murmu conferred the Tenzing Norgay National Adventure Award 2022। अभी देखिए 2022 के लिए दिया गया है तेनजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार, और ये अवार्ड किसे मिला है? सविता कांसवाल को।
सविता कांसवाल की बात करते हैं थोड़ी सी, तो सविता कांसवाल को पॉस्थ्यूमसली यानी इनको मरणोपरांत मिला है। She has received the award for her achievements in land adventure. तो उन्होंने जो है देखिए अपनी अचीवमेंट किसमें हासिल करी थी? लैंड एडवेंचर में उनको ये अवार्ड मिला है। Savita Kanswal first female Indian mountaineer रही जो कि जिन्होंने दो पीक्स को 16 डेज में कवर किया, जिसमें था 8000 मीटर पीक माउंट एवरेस्ट और माउंट मकालू। दोनों पीक्स को कवर किया जस्ट फॉर कितने डेज? 16 डेज। और फ्रेंड्स फोर्थ ऑफ अक्टूबर को उत्तराखंड के उत्तरकाशी में एक बहुत बड़ा अवलांश आया था, जिसमें जो है she lost her life. तो उनको भी पॉस्थ्यूमसली मिला है 2022 के लिए Tenzing Norgay national adventure award. इसी के साथ बात करेंगे कुछ और अवार्ड्स की। तो देखिए 2023 का साष्ट्र रामानुजन प्राइज़ किसने जीता? रुई जियांग झांग ने। Dada Saheb Phalke life time achievement award किसे मिला है? वाहिदा रहमान को। इसके अलावा देखिए फैशन डिज़ाइनर हैं राहुल मिश्रा, जिन्हें फ्रांस के Chevalier de l'Ordre des Arts and Letters के द्वारा सम्मानित किया गया। उड़ीसा की जो स्वाति नायक हैं उनको रिसीव हुआ 2023 का नॉर्मन बोरलॉग फील्ड अवार्ड। और लास्ट में ध्यान रखिएगा कि राजस्थान की प्रियन सेन जो है ये बनी है मिस अर्थ इंडिया 2023। तो इन सभी को भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं। तो कंप्लीट हो गए Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब बात करेंगे Static GK के क्वेश्चंस की। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखिए। पहला क्वेश्चन है, who established the Atmiya Sabha a procedure in the socio religious reforms in Bengal. तो सिंपल याद रखेंगे कि जो आत्मीय सभा है देखिए इसकी स्थापना किसने की? तो आत्मीय सभा की जो स्थापना है ये की है राजा राम मोहन रॉय ने। Next question, who introduced the dual government system, जो कि होती है दोहरी शासन प्रणाली, तो ये इसकी शुरुआत किसने की? The answer is Robert Clive. Robert Clive जो है बंगाल के गवर्नर रहे थे 1757 से लेके 1760। उसके बाद दोबारा गवर्नर बने ये 1765 से 1767। उन्होंने ही देखिए जो डुअल सिस्टम है वो बंगाल में इंट्रोड्यूस किया था, और कब किया था ये ईयर भी इम्पोर्टेंट है, नाइनटीन सेवनटीन सिक्सटी फाइव में इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था। अगला क्वेश्चन देखिए, the first Muslim president of the Indian National Congress was. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? सो फर्स्ट मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? Badruddin Tyabji. Badruddin Tyabji was the first Muslim president of the Indian National Congress.
तो याद रखना है बदरुद्दीन तैयबजी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who said heavy industry is a synonym of development? ये बात किसने कही है कि भारी उद्योग विकास का पर्याय है? तो ये किसने कहा है? जवाहरलाल नेहरू जी ने। तो याद रखेंगे ये वाक्य किसने कहा है? जवाहरलाल नेहरू जी ने। तो ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि फ्रेंड्स हमारे लिए याद रखने ज़रूरी हैं और ये Static GK के क्वेश्चंस भी ऐसे होते हैं जो अक्सर एग्जाम में मोस्ट ऑफ रिपीट हो जाती हैं। अब फ्रेंड्स कल के क्वेश्चंस को चलिए रिवाइज कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस कंट्री ने लॉन्च की एक नई satellite Einstein probe? Einstein probe जो सैटेलाइट है देखिए इसे लॉन्च किया है किसने? चाइना ने। Next question, which country has launched the green fuels alliance India? किस देश ने ग्रीन फ्यूल्स अलायंस इंडिया जो है लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स इसे लॉन्च किया है किसने? डेनमार्क ने। Next question, which tiger reserve जिसे मिला इंडिया के पहले डार्क स्काई पार्क का खिताब? तो ये जो टाइटल है फर्स्ट डार्क स्काई पार्क, ये खिताब जीता है किसने? पेंच टाइगर रिजर्व ने। नेक्स्ट है, Adani group unveiled India's first medium altitude long endurance drone for the navy. What is the name of this drone? अब एक ड्रोन जो है उसको अनवील किया है अडानी ग्रुप ने। देखिए इस ड्रोन को नाम क्या दिया है, इसका नाम याद रखना Drishti ten star liner. Next question, which institute researchers have developed a worm vaccine? ये जो वॉर्म वैक्सीन है वो किसके अगेंस्ट वर्क करेगी? सार्कोव टू। तो इस वॉर्म वैक्सीन को किसने जो है फ्रेंड्स विकसित किया है? Answer is I I S C Bengaluru के रिसर्चर्स ने। Next question, which state government has launched the blue carbon agency to preserve and restore coastal ecosystem? किस राज्य सरकार ने देखिए अभी तटीय पारिस्थितिकी तंत्र को और भी सुरक्षित करने के लिए ब्लू कार्बन एजेंसी को लॉन्च किया? तो इसे लॉन्च किया है किस देश, किस स्टेट ने इसे लॉन्च किया है? तो सही आंसर होगा Tamil Nadu is the right answer. In which of the following state has the Animal Husbandry Department issue an advisory to protect animal from the cold wave? तो पशुपालन विभाग ने पशुओं को शीतलहर से बचाने के लिए एक सलाह जारी की जिसमें क्या था? तो फ्रेंड्स ये जो सलाह जारी की गई थी ये किस, किसने करी थी? हरियाणा गवर्नमेंट ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो देखिए स्वच्छ सर्वेक्षण जो अवार्ड्स हुए थे उसमें इंदौर और सूरत को क्लीनेस्ट सिटीज़ का टाइटल मिला। ये कितनी बार है जब इंदौर को क्लीनेस्ट सिटी का टाइटल मिला है? तो ये है सातवीं बार। ठीक है, सातवीं बार इंदौर शहर को मिला क्लीनेस्ट सिटी का टाइटल। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। बात करते हैं टेस्ट की। तो थोड़ा सा काम हम आपको भी देते हैं टेस्ट का, इनके आंसर कमेंट करके बताना। पहला क्वेश्चन है, कौन सी राज्य सरकार ने योगेश्वरी नाम की योजना शुरू की? और दूसरा क्वेश्चन है, अभी रिसेंट देखिए यूनाइटेड कप टाइटल हुआ था, ये किस कंट्री ने जीता? तो ये है आज के दो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। जल्दी से बता दीजिए कमेंट करके इन दोनों क्वेश्चन का आंसर। और इसी के साथ फ्रेंड्स इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं। Thank you so much for watching this video.